Hello everyone, welcome to this video. इस वीडियो में हम SPHERICAL COORDINATE SYSTEM को समझने वाले हैं और SPHERICAL COORDINATE SYSTEM को यूज़ हम कब करते हैं। SPHERICAL COORDINATE SYSTEM का यूज़ अक्सर जब भी हमारे किसी पॉइंट के अबाउट सिमेट्री होती है, ठीक है, जैसे पॉइंट है और इसके अबाउट सिमेट्री है, यहाँ लिखेंगे symmetry about, symmetry about a point. इसका मतलब क्या है, देखिए मैं एक सिंपल सा एग्जांपल आपको देता हूँ। मान लेते हैं हमारे पास ये कुछ चार्ज क्यू है यहाँ पर, तो इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड्स हैं वो आउटवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी इस, इसके, अ, चार्ज क्यू के वजह से वो आउटवर्ड रेडियल डायरेक्शन में होगी। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्लेन में होगी, मैं इस प्लेन की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आप जो प्लेन देख रहे हैं अपने स्क्रीन के उसकी नहीं है। अगर मैं थ्री डायमेंशन मतलब एक स्फेयर की बात करूँ तो स्फेयर पर आप इस फे-, अ, मतलब मान लीजिए कि इस रेडियस का, इस रेडियस का कोई आपने स्फेयर ले लिया, इसका रेडियस are है, इस रेडियस का आप स्फेयर लेंगे तो उस स्फेयर के सरफेस के किसी भी पॉइंट पर अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू देखेंगे तो वो आपको हमेशा सेम मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि आपको पता है कि अगर कोई स्फेयर हमने बनाया है तो उसका जो रेडियस है वो हर पॉइंट पे कांस्टेंट रहेगा, मतलब उसका रेडियस चेंज नहीं होगा। इसके वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी हर एक पॉइंट पर, अ, इस स्फेयर के सरफेस पर, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू है हमें कुछ इस तरह से दी जाती है, Q divided by four pi epsilon naught R squared. और ये आर कैप जो डायरेक्शन है वो रेडियल डायरेक्शन है आउटवर्ड, मतलब कि प्लस क्यू से लेके बाहर की तरफ, आउटवर्ड रेडियल डायरेक्शन, ये आर कैप, ये इसकी डायरेक्शन है। किसी भी पो-, अ, कहीं पर भी अगर आपको यहाँ देखना है तो ये आर कैप डायरेक्शन ये होगी, अवे फ्रॉम द चार्ज, इस चार्ज से बाहर की तरफ, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड। अब आप देखो स्फेयर पर आप किसी भी पॉइंट पर आप चेक करेंगे तो रेडियस आपका सेम रहेगा और वहाँ पर आपको क्या मिलेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम मिलेगी। तो इसको हम कहते हैं स्फेरिकल सिमेट्री, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास एक स्फेरिकल सिमेट्री है, ठीक है, या सिमेट्री अबाउट अ पॉइंट। तो ऐसे केसेस में हम, अ, SPHERICAL COORDINATE SYSTEM का यूज़ करते हैं। आप, अ, जब भी हम इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म को पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये बहुत ही अच्छे से आपको बताया जाएगा।
तो अब सबसे पहले हमने ये देख लिया कि SPHERICAL COORDINATE SYSTEM को हम यूज़ कब करते हैं। देन हम अब देखेंगे कन्वर्जन। पहले हम SPHERICAL COORDINATE SYSTEM को समझेंगे, उसके बाद हम कन्वर्जन करेंगे। अब कन्वर्जन किस किस में, आपको SPHERICAL COORDINATES दिए होंगे। SPHERICAL COORDINATES के डिनोट तीन पैरामीटर से किया जाता है, रो, थीटा एंड फाई। तो शॉर्ट में मैं कहूँ तो रोज क्या है, एक जो लाइन है, लाइन ओपी, लाइन ओपी उसकी लेंथ है। थीटा थ्री डायमेंशन में कोई पॉइंट है, उसका जो प्रोजेक्शन होगा एक्स वाई प्लेन पर, ठीक है, उस प्रोजेक्शन का पोलर कोऑर्डिनेट, उस प्रोजेक्शन का पोलर कोऑर्डिनेट होगा थीटा। यानी CYLINDRICAL में जो आपने देखा था थीटा, सेम वही थीटा है यहाँ पर, ठीक है। आ, आप इसको ऐसा कह सकते हो, polar, polar coordinate, sorry, polar coordinate of projection of point on X Y plane. ये क्लियर है। अब लास्ट में आपके पास आता है फाई। फाई होता है जो भी लाइन ओ पी है उसने जेड एक्सिस के साथ क्या एंगल बनाया है, ठीक है, angle between line O P, line O P and Z axis. तो SPHERICAL COORDINATE SYSTEM में किसी भी पॉइंट को इन तीन पैरामीटर से डिनोट किया जाता है, जिसका मतलब मैंने आपको बता दिया। अभी और क्लियर हम समझेंगे, ठीक है। दूसरा कन्वर्जन आप, पहला कन्वर्जन है SPHERICAL COORDINATE से आपको कार्टेशियन COORDINATES में आपको इसको कन्वर्ट करना है। एक्स वाई जेड की वैल्यूज़ आपको निकालनी है, आप रो, थीटा और फाई की वैल्यू से। फिर हम देखेंगे स्फेरिकल से CYLINDRICAL में, ये और आसान है। लास्ट में हम देखेंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से SPHERICAL COORDINATES में किस तरह से चेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो अब हम समझते हैं SPHERICAL COORDINATE SYSTEM को। SPHERICAL COORDINATE SYSTEM में आप देखेंगे आपको तीन पैरामीटर से आपको किसी भी पॉइंट को रिप्रेजेंट करना है। तो कुछ कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे आपका ओरिजिन है और ये पॉइंट पी है। तो यहाँ पर जो रो की वैल्यू है हम इसको लिखेंगे लेंथ ऑफ लाइन ओ पी, इस लाइन की लेंथ या पॉइंट ओ और पी के बीच के डिस्टेंस। इसको मैंने सेट फॉर्म में लिखा है कि इसकी जो वैल्यूज़ हैं वो ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक हो सकती है, ठीक है। ज़ीरो भी हो सकती है या इन्फिनिटी भी हो सकती है और इसके बीच की कोई भी वैल्यू ये ले सकता है। देन दूसरा पैरामीटर आपके पास आता है थीटा। थीटा क्या है? थीटा आपका सेम है बिल्कुल आपका आ, आपके पोलर COORDINATES की तरह ये जो जो रो पॉइंट पी है इसका प्रोजेक्शन निकालेंगे आप एक्स वाई प्लेन पर, आप देखेंगे कि वो एक्स के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये जो आपके लाइन ओ एम, ठीक है। ये देखना है तो मैंने यहाँ पर लिखा है polar coordinate of projection of point P on X Y plane, ठीक है ना। अब इसकी वैल्यू क्या हो सकती है आपको पता है, पोलर COORDINATES में इसकी वैल्यू क्या हो सकती है, ज़ीरो थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, टू पाई भी हो सकती है, या उसके बीच की वैल्यूज़ भी हो सकती हैं, और इसको सेट के फॉर्म में हम इस तरह से लिखेंगे। अब आ जाते हैं हम आपके फाई के ऊपर। अब फाई क्या है, सिंपली ये जो लाइन ओ पी है, इस ये ओ पी लाइन जेड के साथ कितना एंगल बना रही है, जेड एक्सिस के साथ, सॉरी जेड एक्सिस के साथ कितना एंगल है, मतलब angle between line O P and and Z axis. अब इसकी वैल्यू जो है हो सकती है ज़ीरो या पाई, ठीक है, ज़ीरो भी हो सकती है और पाई भी हो सकती है, और इनके बीच की वैल्यूज़ भी ये ले सकता है। तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ ज़ीरो पाई, ठीक है। अब आते हैं अपने कि किसी भी पॉइंट को यूनिकली किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। मतलब कि मैंने अगर कोई पॉइंट ले लिया और उसके COORDINATES मैंने रखे rho zero, theta zero and phi zero, ठीक है। वैसे इसको rho sub zero, theta sub zero और फाई सब ज़ीरो बोलते हैं। अब इतना आ, बोलने में बहुत टाइम निकल जाएगा, ठीक है। तो आप ये समझ लें, इस तरह से हम इसको बोलते हैं। ये कोई पॉइंट पी है। अभी पॉइंट पी एक्चुअल में क्या है तो आप पाएंगे, अभी देखते हैं हम कि ये एक यूनिक पॉइंट है जो कि बना हुआ है intersection of intersection of three mutually perpendicular three mutually perpendicular surfaces surfaces. ये मैंने CYLINDRICAL COORDINATE SYSTEM में भी बताया है और मैं यहाँ पर फिर बता दे रहा हूँ। यहाँ पर समझ ना आया तो आप एक बार CYLINDRICAL COORDINATE SYSTEM वाली वीडियोस देख लेना, इससे जो लास्ट वीडियो है। तो ये पॉइंट आपको मिल कैसे रहा है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो रो है उसकी वैल्यू को कांस्टेंट कर देते हैं। अगर मुझे ये पॉइंट चाहिए तो रो की वैल्यू क्या होनी चाहिए, रो सब ज़ीरो। ये ध्यान रखना है कि ये एक कांस्टेंट है, ये एक कांस्टेंट है।
अब इससे होगा ये कि ये तो कांस्टेंट हो गया, यहाँ पर थीटा और फाई की वैल्यू हम वेरी करेंगे। तो आप जब थीटा को वेरी करेंगे इस तरह से और जब आप फाई को वेरी करेंगे तो आपको एक स्फेयर मिलेगा। आपको यहाँ पर एक क्या मिलने वाला है, स्फेयर। और उस स्फेयर का जो रेडियस होगा, उस स्फेयर का रेडियस होगा रो सब ज़ीरो। ठीक है, आपको एक स्फेयर मिल गया। आप इसको इमेजिन करते चलना क्योंकि बनाना यहाँ पर उतना आसान नहीं है इसको। फिर आते हैं अपने दूसरे पैरामीटर पे, थीटा को मैं लिख देता हूँ थीटा सब ज़ीरो। ठीक है, मैंने यहाँ पर थीटा कांस्टेंट कर दिया है। अब यहाँ पर हम वेरी क्या कर सकते हैं, रो की वैल्यू वेरी कर सकते हैं और फाई की वैल्यू। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो फाई तो ये पूरा वन एट्टी डिग्री कवर करेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक है, और रो की वैल्यू वेरी करेंगे तो आप देखोगे कि आपको एक, आप इस तरह से, इस तरह से का आपको हाफ प्लेन मिलेगा। ठीक है, आपको हाफ प्लेन मिलेगा। ये तो मैंने बहुत छोटा बनाया, रो की वैल्यू कुछ भी हो सकती है ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी तक, तो एक, एक पूरा आपको हाफ प्लेन मिल जाएगा। हाफ प्लेन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि सिर्फ देख सकते हो आप ये एक तरफ है, दूसरी तरफ आपको ये प्लेन जो है आपको मिलेगा ही नहीं। तो थीटा इज इक्वल टू हमने क्या रखा है, थीटा सब ज़ीरो, तो उसके लिए हमें एक हाफ प्लेन मिल रहा है। ठीक है, हमें यहाँ से मिल रहा है एक हाफ प्लेन। तीसरा पैरामीटर हमारे पास है कि अगर हम फाई को कांस्टेंट के इक्वल कर दें, फाई सब ज़ीरो, आप देखेंगे कि आप यहाँ पर थीटा को आप वेरी कर सकते हो और यहाँ पर रो की वैल्यू को वेरी कर सकते हो, तो आपको एक क्या मिल रहा है यहाँ पे, आपको कुछ इस तरह की शेप मिल रही है। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से आएगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहते हैं राइट सर्कुलर कोन। क्या कहते हैं हम, राइट राइट सर्कुलर कोन। ठीक है, अच्छा ये सिमेट्री किसके अराउंड होगी, इसकी इसकी सिमेट्री होगी जेड एक्सिस के अबाउट। ठीक है, ये होगा symmetric about, symmetric about Z axis. देख सकते हो आप थ्री डायमेंशन में इसको इमेजिन करना आपको पता चल जाएगा। मैंने अभी सिमेट्री के बारे में बताया है और आप इसको भी इमेजिन करके देखो कि ये सर्कुलर जो कोन है वो किस तरह से सिमेट्रिक है, क्यों सिमेट्रिक है। ठीक है, तो ये पॉइंट आ गए। अब आप ध्यान देना कि ये सारे के, अगर मैं इस किसी भी पॉइंट पर, जैसे मैंने ये पॉइंट ले लिया, इसके सरफेस पर मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है, और फिर मैंने प्लेन की प्लेन जो है हमारा उसके ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है, किसी भी एक पॉइंट पर, सॉरी मुझे यही एक पॉइंट चूज़ करना चाहिए, जहाँ पर इनकी इंटरसेक्शन हो रही है वहाँ पर हम अगर बनाते हैं, चलिए यहाँ पर बनाना पड़ेगा कहीं, तो, तो ये इस तरह से एक वेक्टर निकलेगा। फिर जो आपका प्लेन है उसके परपेंडिकुलर एक वेक्टर निकलेगा, और जो आपका स्फेयर बना है उसका जो स्फेयर है उसके ऊपर भी आप एक, उसके सरफेस के ऊपर आप परपेंडिकुलर बनाएंगे आउटवर्ड डायरेक्शन में, तो आपको ये पता चलेगा कि ये जो तीनों सरफेस है वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, या जो वेक्टर इनके सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो क्या है, परपेंडिकुलर हैं एक दूसरे के, मतलब म्यूचुअली परपेंडिकुलर हम कहेंगे। और इसी म्यूचुअली परपेंडिकुलर सरफेस का जो इंटरसेक्शन है, मतलब यहाँ पर ऐसा कुछ इंटरसेक्शन होगा, ठीक है, वही हमारे एक पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है। इतना क्लियर है? तो ये सब कुछ बातें थी। अब हम समझते हैं कन्वर्जन के बारे में कि किस तरह से हम कन्वर्जन करते हैं। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं SPHERICAL TO CARTESIAN. बहुत ही आसान है, बस एक बार इस प्रोसेस को आप समझ लो, उसके बाद ये बिल्कुल आसान है, इसमें फिर कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब हमें क्या करना है कि रो, थीटा और फाई की वैल्यू से हमें कार्टेशियन COORDINATES मतलब एक्स, वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। आपको पता है एक्स, वाई, जेड की वैल्यू क्या होती है। आपको देखना है कि ओरिजिन से एक्स की वैल्यू, जो आपका एक्स का कोऑर्डिनेट है, तो ओरिजिन से उस पॉइंट की डिस्टेंस आपको पता होनी चाहिए। देन अगर आपको वाई कोऑर्डिनेट निकालना है तो ओरिजिन से जो आपका वाई पर जो पॉइंट है, वाई पर जो आपका पॉइंट है उसकी डिस्टेंस क्या है ओरिजिन से, वो हमें पता होना चाहिए, तो हम कहेंगे वो उसका वाई कोऑर्डिनेट है। अगेन उसी तरह से आपका जेड कोऑर्डिनेट की ज़ीरो से मतलब ओरिजिन से उस पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो क्या है, तो वो आपको क्या बताते हैं, उसका, आ, उसके COORDINATES बताते हैं, ठीक है, कार्टेशियन COORDINATE SYSTEM में किसी भी पॉइंट के। तो अब हमें यहाँ पर सीधा सीधा ये लेंथ निकालनी है कि अगर ये है तो ये वाला जो लेंथ है ये क्या है, और वाई एक्सिस पर हमें ये लेंथ निकालनी है, एंड सेम उसी तरह से हमें जेड एक्सिस पर ये लेंथ निकालनी है, ठीक है। ये हमारे पास तीन टास्क है। तो अब हमारे पास सबसे पहले नॉन वैल्यू क्या है, हमारे पास आपको पता है लेंथ निकालने के लिए तो आपके पास सिर्फ एक वैल्यू है यहाँ पर, वो है रो। अब एक्स और वाई निकालने के लिए हमें ये जो लाइन है इस लाइन की लेंथ पता होनी चाहिए। मान लेते हैं इसको, ये है ओ एम, ठीक है, इस लाइन की लेंथ हमें पता होनी चाहिए, तब हम इस लाइन की जो प्रोजेक्शन है निकालेंगे एक्स पर और वाई एक्सिस पर। उसके लिए हम क्या करेंगे कि आप देख सकते हो अगर मैं इस ओ पी को, इस ओ पी को यहाँ पर प्रोजेक्ट करूँगा तो मुझे ओ एम वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिख लेते हैं हमें क्या-क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, हमें वाई की वैल्यू चाहिए और हमें जेड की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पर रफ वर्क करते हैं कुछ।
ठीक है, तो ओ पी का प्रोजेक्शन एक्स वाई प्लेन पर, ठीक है, तो वो क्या होगा, ओ एम, हमें ये लेंथ चाहिए ना, तो ओ एम क्या होगा आपका, O P, O P cos angle, ये जो प्लेन है इस प्लेन के और इस लाइन के बीच का एंगल, ये वाला एंगल क्या होगा, pi by two, pi by two minus phi, तो cos pi by two minus phi, तो ये वैल्यू जो आपकी आएगी ओ एम, ओ पी की वैल्यू आपको पता है रो है, ये है रो साइन फाई, ठीक है, ओ एम आपको पता चल गया, मतलब कि इसकी लेंथ आपको पता चल गई, क्या है ये लेंथ, ये लेंथ है रो साइन फाई, ये पूरी लेंथ है इसकी। अब हम क्या करेंगे कि इसका प्रोजेक्शन निकाल देंगे एक्स एक्सिस पर और फिर इसका प्रोजेक्शन निकाल देंगे वाई एक्सिस पर। तो एक्स एक्सिस पर निकालने के लिए एंगल इसके बीच में थीटा है, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, ठीक है, एक्स क्या है, एक्स उस लाइन ओ एम का प्रोजेक्शन है एक्स एक्सिस के ऊपर, वही है एक्स की वैल्यू हमारी। तो हम इसको लिखेंगे रो साइन, रो साइन फाई, ठीक है, जैसे यहाँ पर हमने लेंथ को लिया था उसी तरह से मैंने सिर्फ और सिर्फ इस लाइन की लेंथ को लिया है। अब मुझे इसका प्रोजेक्शन निकालना है, तो प्रोजेक्शन क्या होगा, कॉसाइन थीटा। उसी तरह से वाई एक्सिस पर ये वैल्यू तो सेम रहेगी, अब हमें क्या करना है, ये वाला एंगल निकालना है, तो ये क्या होगा आपका pi by two minus theta, ठीक है, ये वाला एंगल लेते हैं तो हमें ओ एम का प्रोजेक्शन मिलेगा वाई एक्सिस पर, तो ये आपका होगा रो साइन फाई। तो आपने देखा कि अगर कॉस में pi by two minus theta करूँगा तो यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी, साइन थीटा, यहाँ से आप देख सकते हो। तो ये तो फाई है, यहाँ पर थीटा रख लेना बस। अब आ जाते हैं जेड के ऊपर। जेड क्या है, जेड इस लाइन ओ पी का जेड एक्सिस पर प्रोजेक्शन, वो कैसे निकालेंगे, बहुत ही सिंपल है, ये हो जाएगा रो कोसाइन फाई, ठीक है, ये इसके इस लाइन के बीच में और इस जेड जो आपका जेड एक्सिस है इसके बीच का एंगल क्या है, फाई है, तो इसका हमने प्रोजेक्शन निकाला है। अब अगर किसी को पता नहीं है प्रोजेक्शन हम कैसे निकालते हैं तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि ये एक, ये हमारी एक्स एक्सिस है, टू डायमेंशन में हम इसी को एक्स, एक्स एक्सिस मानते थे, और हमारे पास एक वेक्टर है, ठीक है, ये हमारा वेक्टर है, ठीक है, मैं एक प्रोसेस बता रहा हूँ आपको क्योंकि वेक्टर से यह अच्छे से समझ में आएगा। तो इस वेक्टर के बीच में और इस एक्स एक्सिस के बीच में जो एंगल है वो क्या है, थीटा है। इतना क्लियर है आपको? हम्म, तो अब अगर मुझे अब अगर मुझे ये पता करना है कि ये जो लाइन है, इस लाइन का एक्स एक्सिस के अलोंग प्रोजेक्शन क्या है। प्रोजेक्शन होता क्या है कि मान लीजिए कि अगर यहाँ पर मैंने एक लाइट रख दी है, अब मैंने यहाँ से इस लाइट को जलाया और यहाँ पर ये लाइन है, तो इस लाइन की कुछ शेडो पड़ेगी इसके ऊपर, तो शेडो कहाँ तक पड़ने वाली है इसकी, यहाँ तक। तो बस इस शेडो की हमें लेंथ निकालनी है, इसी को हम कहते हैं प्रोजेक्शन। तो कई तरीके हैं इसके। पहला सबसे आसान तरीका जो है यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ वही बताता हूँ मैं आपको। आपको इसकी लेंथ तो पता होगी, मान लेते हैं ये वेक्टर है, इसकी लेंथ आपको कुछ गिवन होगी, मान लेते हैं इसकी लेंथ है आर और हमें निकालना है ये वाला पार्ट। तब सिंपल ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब यहाँ पर आप लगा दीजिए ट्रिग्नोमेट्री, तो आपके पास यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर कोसाइन थीटा की वैल्यू क्या होगी, कोसाइन थीटा होता है आपका base divided by hypotenuse, base divided by hypotenuse. तो ये तो आपका बेस है और ये आपका हाइपोटेनस है। तो यहाँ पर इस बेस की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, b is equal to cosine theta into में एच। वैसे इस एच को इस तरफ लिखना चाहिए मेरे को, एच कोसाइन थीटा। तो मुझे इसकी लेंथ पता चल गई, या इस इस वेक्टर का मुझे इसके ऊपर प्रोजेक्शन पता चल गया। अगर मैं इसको वैसे वेक्टर अगर हम लेते तो इसको हम स्केलर प्रोडक्ट से भी निकाल सकते हैं, बट यहाँ पर चीज़ें आसान रखनी है, जो मैं तरीका यहाँ यूज़ कर रहा हूँ मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने इस तरह से इसको निकाला है, देख लो इसको आप ध्यान से समझ लो, इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि एक बार समझ गए तो आप इसको बार बार आप इसको रटने की, याद करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब आप देख रहे हो कि अगर आपके पास रो, फाई और थीटा की वैल्यू गिवन है तो आप उससे एक्स, वाई और जेड कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं। तो पहला कन्वर्जन तो हमारा हो गया। अब देखते हैं दूसरा कन्वर्जन। दूसरा कन्वर्जन क्या था, स्फेरिकल से हमें क्या निकालना था, स्फेरिकल से CYLINDRICAL COORDINATE SYSTEM में। तब उसकी बात करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखता हूँ सेकंड कन्वर्जन स्फेरिकल। अगर आपको रो, थीटा और फाई गिवन हो तो उसको आप CYLINDRICAL में कैसे चेंज करें, यानी R R theta and Z की वैल्यू हम कैसे निकालें। तो सबसे पहले देखते हैं आर की वैल्यू क्या होगी। आर क्या था, आपने देखा कि CYLINDRICAL COORDINATE SYSTEM में आर की वैल्यू थी ये वाली जो लाइन थी ना, इसकी लेंथ, ना कि इसकी लेंथ, ठीक है, ये वाली, क्योंकि हमने क्या कहा था कि cylindrical coordinate system is extension of polar coordinates, और पोलर कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, एक थीटा और यहाँ पर हमें आर की वैल्यू, मतलब इस लाइन की जो लेंथ है वो बताया जाता है। इतना क्लियर है? चलिए, तो अगर आपको याद ना हो तो मैं आपको रिमाइंड करवा दूँ, यहाँ पर हम इसको लिखते थे आर थीटा एंड जेड, अगर ये आपका CYLINDRICAL COORDINATE SYSTEM में होता तो। ये क्लियर हो गया इतना। तो हमें ये वाली वैल्यू चाहिए। अब ये जो इस लेंथ है जो ओ एम, आपको पता है ऑलरेडी क्या है, ओ एम हमने यहाँ से निकाला था, तो ओ एम की वैल्यू आपकी होगी rho sine, rho sine phi. Then हमें थीटा, थीटा की वैल्यू सेम रहेगी, इसमें कोई चेंज नहीं है, theta is equal to theta. और जेड की वैल्यू भी हमें पता है, जेड की वैल्यू क्या है, हमें जेड चाहिए तो हमें उसका प्रोजेक्शन चाहिए, लाइन ओ पी का जेड एक्सिस पर प्रोजेक्शन, तो ये हो जाएगा आपका रो कोसाइन फाई। सिंपल है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं हुई। तो अगर आपको रो फाई और थीटा की वैल्यू पता है तो आप CYLINDRICAL COORDINATES निकाल सकते हैं। लास्ट कन्वर्जन, कन्वर्जन जो हमारा रह गया है वो है कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से हम किस तरह से SPHERICAL COORDINATES निकालेंगे। तो अगर हो सके तो आप इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं यहीं पर बताने वाला हूँ, क्योंकि इससे लिंक्ड है वो, ठीक है। एक बात और बताना चाहूँगा मैं आपको कि अभी मैंने देखा कि बुक में जो आपको कन्वर्जन दिया गया है from SPHERICAL COORDINATES to CYLINDRICAL COORDINATES, वहाँ पर यहाँ पर थीटा का यूज़ किया गया है जो कि गलत है, आ, वो मिस्टेक है बुक में, तो आप आ, ध्यान देना, ठीक है। लॉजिकली सोचना कि हाँ यहाँ पर क्या हो रहा है, तो आपको बुक के बहुत सारे मिस्टेक्स जो है आपको पता चल जाएंगे, ठीक है। तो अब आप आगे नेक्स्ट कन्वर्जन देखते हैं। तो इस कन्वर्जन के लिए हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पर x का स्क्वायर, y का स्क्वायर और z का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। इन तीनों का स्क्वायर करके हम इनको ऐड करेंगे, तो करके देख लेते हैं। तो x का square plus y square plus z square, तो x स्क्वायर क्या होगा, rho sine phi, rho sine phi cos theta, cos theta का स्क्वायर प्लस में rho sine phi, rho sine phi, यहाँ पर अगेन साइन होगा, sine square, sine square theta, sorry एक साथ ही उसका स्क्वायर कर देना चाहिए था। एंड then z है आपका रो कॉस, रो कॉस फाई का स्क्वायर। तो यहाँ पर आगे हम क्या कर सकते हैं, हम्म, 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 हम्म। देखिए हमारे पास यहाँ से बच रहा है Rho square sine square phi अगर हम कॉमन लेते हैं तो यहाँ पर बचता है cos square theta plus sine square theta, जो कि वन के इक्वल है। और यहाँ पर हमारे पास बचता है <clears throat> ये हिस्सा जो है वन के इक्वल है और आगे ये प्लस में प्लस में rho square cos square phi जो कि इक्वल हो जाएगा आपका रो स्क्वायर कॉमन ले लेंगे और अगेन साइन स्क्वायर फाई और प्लस कॉस स्क्वायर फाई ये भी वन के इक्वल हो गया। तो हमारे पास क्या बचता है, रो स्क्वायर, मतलब कि rho square is equal to x square plus y square plus z square. तो पहला कन्वर्जन ये कि अगर रो की एक्स वाई जेड की वैल्यू हमें गिवन है तो हम रो की वैल्यू इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो रो की वैल्यू हमारे पास आ गई, पहली वैल्यू तो हमारे पास आ गई। अब थीटा के लिए देखते हैं हम क्या करेंगे, ठीक है। ये एंगल थीटा है, आपको ये थीटा निकालना है, तो आप थीटा यहाँ से भी निकाल सकते हो, हम्म, इस पॉइंट से। अब वो कैसे वो भी देख लो। कौन कौन से कोऑर्डिनेट चाहिए हमें, हमें पहला चाहिए रो, दूसरा चाहिए फाई और तीसरा चाहिए थीटा। तो ये तीन कोऑर्डिनेट हमें चाहिए। तो पहला कोऑर्डिनेट तो हमें मिल गया है जो कि है आपका x square plus y square plus z square. दूसरा है फाई। फाई के लिए आप आ, किसका यूज़ कर सकते हैं, फाई के लिए हमारे पास था z is equal to rho cosine cosine phi, ये अभी हमने देखा था। तो इसका यूज़ करके हम फाई की वैल्यू निकाल सकते हैं जो कि होगी, ये हो जाएगा z divided by p, then यहाँ पर cos inverse z divided by rho, ठीक है। ये दूसरा हो गया। तीसरी वैल्यू आपको आप यहाँ से निकाल सकते हो, x is equal to क्या था, rho sine phi, rho sine phi cosine phi, cosine theta, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू आप यहाँ से भी निकाल सकते हो। इसके लिए आप लिखेंगे x divided by rho sine phi, ठीक है, ये किसके इक्वल हो जाएगा, कोसाइन थीटा के। तो आप यहाँ से लिख सकते हो इसका यूज़ करके कि theta is equal to cos inverse cos inverse x rho sine phi, ठीक है। ये तीन है। अब तो आपके पास अगर एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको पता है तो आपने उससे क्या निकाल लिया, रो की वैल्यू निकाल ली। और रो की वैल्यू निकालने के बाद, रो की वैल्यू निकालने के बाद आप क्या किसकी वैल्यू निकालेंगे, फाई की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है।
क्योंकि आपको z पता है, फाई पता है, सॉरी रो पता है, इससे आपको फाई की वैल्यू मिल जाएगी। देन लास्ट में आप फाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू और रो की वैल्यू का यूज़ करके थीटा निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हम कन्वर्जन करते हैं। ये कन्वर्जन है आपका Cartesian to Cartesian to spherical, Cartesian to spherical coordinates. तो ये तीन कन्वर्जन आपको समझ में आ गए होंगे। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अब हम वो करते हैं, ठीक है। तो पहला कन्वर्जन जो आया है वो है SPHERICAL COORDINATE से कार्टेशियन COORDINATES निकालने हैं। <coughs> ये आपका SPHERICAL है, SPHERICAL COORDINATES हमें गिवन है two pi by four and pi by three. इससे हमें कौन से निकालने हैं, कार्टेशियन COORDINATES निकालने हैं। तो मैं अगेन फॉर्मूला याद हो जाए इसके लिए मैं अगेन लिखता हूँ हमें क्या क्या वैल्यू चाहिए, एक्स वाई और जेड। तो एक्स की वैल्यू होती है rho sine phi cosine theta, दूसरी वैल्यू होगी y is equal to rho sine phi sine theta, and तीसरी वैल्यू होगी रो कोसाइन फाई। तो आपको पता है ये कुछ इस तरह से लिखा होता है, इसको लिखने का तरीका है, ये है आपका रो, ये है आपका थीटा और ये है आपका फाई। तो हम यहाँ वैल्यूज़ पुट करते हैं तो रो है आपका टू, आप यहाँ पर देखोगे थीटा की वैल्यू है पाई बाय फोर, ठीक है, और फाई की वैल्यू है पाई बाय थ्री, तो साइन पाई बाय थ्री की वैल्यू होती है रूट थ्री बाय टू, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम cosine theta pi by two one by root two से। तो यह हमारे पास आता है square root of three by two. पहला कोऑर्डिनेट आ गया। दूसरा कोऑर्डिनेट देखते हैं। दूसरे कोऑर्डिनेट में भी कोई फ़र्क नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर रो साइन फाई जो है सेम है और साइन थीटा, साइन थीटा और कोसाइन थीटा की पाई बाय फोर जो वैल्यू सेम होती है वन बाय रूट टू, तो इसको हम अगेन सेम यही लिखेंगे। तो ये यहाँ पर सेम COORDINATES आए हमारे पास थ्री बाय टू। जेड की वैल्यू निकालेंगे, ये हो जाएगा टू कोसाइन फाई की वैल्यू क्या है पाई बाय थ्री, जो कि होता है टू वन बाय टू, इसकी वैल्यू आ गई वन। तो हमारे पास कार्टेशियन COORDINATES आ गए square root of three by two, square root of three by two and one. तो पहला प्रॉब्लम जो है वो हमारा सॉल्व हो गया। अब आते हैं दूसरे प्रॉब्लम के ऊपर। इसमें हमें कार्टेशियन COORDINATES दिए गए हैं और हमें SPHERICAL COORDINATES निकालने हैं।
इसमें हमें कार्टेशियन COORDINATES दिए गए हैं और हमें SPHERICAL COORDINATES निकालने हैं जो कि है रो, थीटा एंड फाई। तो अभी हमने देखा इसका जो हमने फॉर्मूला निकाला था वो क्या था, रो की वैल्यू क्या होगी, X square plus Y square plus Z square का स्क्वायर रूट। दूसरा फाई की वैल्यू क्या थी, फाई की वैल्यू थी cos inverse, cos inverse Z divided by phi, ठीक है। और तीसरी जो थीटा की जो वैल्यू आ रही थी वो थी cos inverse x divided by शायद रो साइन फाई, हाँ रो साइन फाई। ये तीन वैल्यू आपके पास आ गई। आ, तो हमें कार्टेशियन COORDINATES क्या गिवन है यहाँ पर, कार्टेशियन COORDINATES गिवन है zero two three root three and minus two, ये कोऑर्डिनेट गिवन है। मैं इसको इधर लिख देता हूँ क्लियरली। हमें क्या गिवन है, zero two root three and minus two. तो सबसे पहले रो की वैल्यू निकालते हैं, रो की या रो के, ठीक है। रो की वैल्यू निकालते हैं तो ये हो जाएगा ज़ीरो प्लस वाई का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर हो जाएगा ये four into three and plus four, इसका स्क्वायर रूट किसके इक्वल होगा, ये हो गया आपका twelve plus twelve plus four sixteen. Rho की वैल्यू आ गई फोर। तो मैंने यहाँ पर आपको पता है स्क्वायर रूट करेंगे तो दो वैल्यूज़ आएंगी, बट हमने रो की वैल्यूज़ को कैसे रेस्ट्रिक्ट किया है कि रो की वैल्यूज़ पॉजिटिव होगी, हमेशा रो की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव होनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर पॉजिटिव फोर की वैल्यू ही लेंगे। दूसरा आपके पास फाई है, फाई होगा आपका कॉस इनवर्स जेड की वैल्यू क्या है हमारे पास, minus two divided by four, यह है आपका cos inverse minus one by two, ठीक है। तो ये वाली जो वैल्यू है आपकी, इसकी वैल्यू आएगी आपकी टू पाई बाय थ्री। क्यों आएगी आप इसको एक बार चेक करो, ये आपका यूनिट सर्कल है, इसके अकॉर्डिंग आप चेक करिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। वन बाय टू वैल्यू कब आती है और यहाँ पर minus one by two value क्यों आ रही है और कब आएगी। तो आपको ये समझ में आ गया कि फाइव इज इक्वल टू, ये हमारे पास कोऑर्डिनेट आ गए टू पाई बाय थ्री। ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूँ तो बार बार मैं इसको रिपीट नहीं करूँगा। और आपने इलेवेंथ क्लास में शायद, हाँ इलेवेंथ क्लास में भी ये पढ़ा होगा या ट्वेल्थ क्लास में, मुझे याद नहीं है इतना। तो ये रो फाई और अब थीटा की वैल्यू, जब आपके पास फाई की वैल्यू आ गई तो आप थीटा की वैल्यू भी निकाल सकते हैं।
हम्म, तो एक्स कोऑर्डिनेट आप सिंपली यहाँ पर देखोगे, एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर क्या है हमारा, ज़ीरो है, तो ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, तो ये आएगा आपका कोसाइन इनवर्स ज़ीरो, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए यहाँ पर, पाई बाय टू, क्योंकि ज़ीरो को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस पाई बाय टू। तो हमारे पास तीनों कोऑर्डिनेट आ गए। तो COORDINATES क्या क्या आए, SPHERICAL COORDINATES हमारे पास four, two pi by three and pi by two. Sorry, मैंने यहाँ पर एक मिस्टेक कर दी, इसको रो थीटा एंड फाई ऐसे लिखना था, तो मैंने लिख दिया इसको रो फाई थीटा। हम्म, तो हमारे पास जो SPHERICAL COORDINATES आएंगे वो आएंगे four, pi by two and two pi by three. तो ये कन्वर्जन आ गया हमारे पास। अब एक और कन्वर्जन देख, कन्वर्जन देखते हैं। हमें यहाँ पर गिवन है कि एक सरफेस है SPHERICAL COORDINATES में, phi is equal to, phi is equal to cosine, one second, हाँ, phi is equal to cosine theta, cosine theta sine phi. हमें करना ये है कि ये स्फेरिकल में, SPHERICAL COORDINATES में हमें एक सरफेस दिया गया है और इसको हमें पता लगाना है कि ये कौन सा, क्या, किस सरफेस को ये रिप्रेजेंट कर रहा है कार्टेशियन COORDINATES में, ठीक है। तो कार्टेशियन COORDINATE SYSTEM में ही हमने सारे सरफेस को पढ़ा है अभी तक, तो हमें उसके अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा इसको, ताकि हम पता कर पाएँ कि ये किस सरफेस को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आपको पता है कि यहाँ पर x की वैल्यू क्या होती है, हम्म, x is equal to phi, uh, sine, uh, sine phi cosine theta, ठीक है। तो आप यहाँ से देख पाओगे ये अगर फ-, फाई के इक्वल है, सॉरी रो के इक्वल है, तो ये आ जाएगा आपका रो स्क्वायर, और रो स्क्वायर की वैल्यू आपके पास क्या है, x square plus y square plus z square, ठीक है। अब आप यहाँ से क्या करेंगे, आप इसको इस तरह से लिखेंगे x square plus y square plus z square minus x is equal to zero. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दिख रहा है एक्स और एक्स स्क्वायर, तो इन दोनों को तो अलग रख देते हैं हम। अभी बात करते हैं एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की, ठीक है। अ, यहाँ पर कंप्लीटिंग द स्क्वायर जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था टेंथ या नाइन्थ क्लास में, वो अप्लाई हम करेंगे यहाँ पर। इसके जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए मुझे एक वैल्यू चाहिए एक्स स्क्वायर, तो मैंने लिखा एक्स, और अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ x square minus one by two x, sorry खाली one by two, one by two का स्क्वायर, वन बाय टू का स्क्वायर, तो ये किसका इक्वल होगा, x square plus one by four plus one by four minus minus x. ठीक है, माइनस एक्स कैसे आया, मैंने इसको किया two x one by two, two a b, ठीक है, तो टू से टू कैंसिल, सिर्फ बचा हमारे पास एक्स, तो ये हो गया। तो अब मैं खाली इसके जगह पर ये लिख सकता हूँ, यहाँ पर मैं इसके जगह पर ये लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता क्योंकि यहाँ पर एक एडिशनल टर्म हमारे पास आ रही है इसके जगह, ठीक है, एडिशनल टर्म आ रही है वन बाय फोर, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस वन बाय फोर से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो अब हम लिख सकते हैं, मतलब मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, मैंने लिखा इसे एक्स स्क्वायर माइनस एक्स को मैं ये लिख सकता हूँ, तो मैंने लिखा इसको x minus one by two का square minus one by four plus y square plus z square is equal to zero. Then next step में हम लिखेंगे x minus one by two का square plus y square plus z square is equal to one by four को मैं लिख सकता हूँ वन बाय टू का स्क्वायर। तो आप देख सकते हो कि ये इक्वेशन किसकी है, स्फेयर की, और स्फेयर का जो रेडियस है वो है वन बाय टू, और स्फेयर का जो सेंटर है वो है आपका at one by two zero zero. ठीक है, ये आपकी स्फेयर की इक्वेशन है और उसकी ये प्रॉपर्टीज़ है कि उसके जो रेडियस है वो वन बाय टू है और उसका जो स्फेयर का जो सेंटर है वो one by two zero zero पर है। अब आप में से कई लोग मे बी अगर आपने बुक में से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया हो तो आप ये पाएंगे कि यहाँ पर कुछ इक्वेशन और है। ठीक है, जो इसका जो सॉल्यूशन दिया गया है उसके कुछ और इक्वेशन है, वो इक्वेशन क्या है मैं वो भी आपको बता देता हूँ। वो है x square plus y minus one by two square plus z square is equal to one by two square. ठीक है, ये है। अब इसमें फ़र्क क्या है, रेडियस तो सेम रहेगा, रेडियस जो है वो सेम रहेगा, बट सेंटर चेंज हो जाएगा उस स्फेयर का।
ठीक है, अब ये आप कहोगे कि बुक में तो ये आंसर है और आप मुझे ये बता रहे हो, तो अब ध्यान देना बुक में जो आपको आंसर दिया गया है ना, वहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट जो प्रॉब्लम दी गई दी थी इन्होंने कोसाइन थीटा, उसके जगह इन्होंने क्या किया है साइन थीटा साइन फाई। तो वो जो आप टर्म जो आप लिखेंगे वो इसमें लिखेंगे वाई में, वाई इज इक्वल टू क्या होता है phi sine theta sine phi sine theta. तो ये वैल्यू जो कि रो के इक्वल है वो इसके अंदर आप पुट करेंगे तो आप y यहाँ पर x के जगह पर क्या आ जाएगा, y आ जाएगा, माइनस वाई। ठीक है, देन आप इसको कंप्लीट करेंगे इसका स्क्वायर, तो इस तरह से आपकी ये वैल्यू आएगी। तो ये ध्यान रखना है थोड़ा सा कि बुक में एक तरह से मिस्टेक ही कहेंगे हम इसे, मिस्टेक ही है ये, क्योंकि पूरी इक्वेशन ही चेंज हो गई है यहाँ पर। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स थे और SPHERICAL COORDINATES की जो प्रॉपर्टीज़ हैं मैंने आपको सब कुछ कन्वर्जन किस तरह से किया जाता है ये सब बता दिया है। मे बी हो सकता है कि कुछ कुछ थोड़ी बहुत मिस्टेक हो गई हो तो प्लीज़ उसे अवॉइड करिएगा क्योंकि I am not feeling good. तो ध्यान रखिएगा इस बात का। और अगर कुछ ऐसी मेजर प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता सकते हैं, तो अगर उसका कुछ किया जा सकता है तो मैं कर दूँगा। Thank you very much.